ब्रमा कुमारी स्कॉडलिवुड स्टूडियो मना रहा है इश्वर्य सेवाओं का मंगल महत्सव दस वर्ष की सेवाओं ने जो है विश्व को प्रेम से योग से इश्वरिय ग्यान से महकाया है और देखिए वक्त कैसे पंक लगाकर उड़ गया है दस वर्ष का जो आज मंगल महत्सव आया है और भ्राता जी दीदी जी स्वागत करता है आपका आज ये गौडली वुड परिवार पधारे आप आनंद है अपार खुशियां है बेश्वार बहुत बहुत स्वागत है पुसी से मैं जैसे ओड रहा हूँ मुझे मैसुस भी हो रहा है किन्तु साथ साथ में हमारे पूर्वज जो हमें विराशत में ये सब बाते दे गए हैं उनकी याद भी बहुत आती है बाप दादा हमारे साथ और उनके छत्रे छाया में हम पल रहे हैं और हमें इस प्रकार तैयार दादियों ने किया उन सब आदर्णिय दादियों को भी हम वंदन करते हैं हमारे आदर्णिय रमेश भाई जी भी बहुत याद आ रहे हैं उशा बेन भी याद आ रही है कि उन सब के आशेरवात से ही आज हम इस मुकाम पे पहुँचे हैं इसमें आप सभी का भी साथ और सहकार दिन रात का जो मिला है उसके लिए भी मैं तै दिल से आप सभी का भी आज इस दस वर्ष़क के उत्सव मनाने के कारेक्रम में में अभार व्यक्त करता हूँ और यही चाहता हूँ कि इस प्रकार की सेवाएं अपनी आगे चलती रहे हम करते ही रहें ताकि बाबा का संदेश जो हमने टेग लाइन शुरू में बनाई थी कि लाइट हाउस टू दे प्लेनेट वो हम सार्थक करें गौडली वूड शक्सम बनकर वो कारे आगे बढ़ावे यही हमारी एक हमारा कहो मिशन है यही हमें जिम्मेदारियां बड़ों ने सौपी हुई है दस साल के इस सफर में हम उननी सज्जार एपिसोड बना चुके हैं स्पिरिचल में तो गौडली वूड श्टूडियो एक वर्ल्ड रेकोर्ड की तरफ आगे बढ़ रहा है वी सज्जार एपिसोड पूरा होने के बाद क्योंकि स्पिरिचल ने लौकिक देखा ने और कुछ देखा तो इस टूडियो के द्वारा सभी वरक की और सभी भाशा सब्छाह की और सभी प्रकार के कल्चेर हो या कुई मैमान आए उसका वाशन हो या सेवा हो सब्छार से उनको बुला के करवाते हैं और बाबा का नाम जो भी एक बार अंदर घुच जाता है वो यहां की सारी बाते देख § इतना प्रभावित हो जाता है, यहाँ जो एक ठीटर बना हुआ है, उस ठीटर में भी जो दिखाया जाता है, फिलम आदिया, कोई भी यग्या का प्रोग्रामाद, तो उससे भी बहुत प्रभाव पड़ता है, तो जैसे दस साल से स्टूडियो आगे बढ़ रहा है, दिन रात से वह हो रही है, वैसे ही आगे भी ये दिन दूनी रात चूगनी अपनी उनत्ती कड़ता रहे, और नया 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 कुछ ना कुछ हम लोग देखते रहें, तो सब तरह से सब को सब कुछ घर बेठे मिलता है, गोड़ली उड़ी स्टूडियो से, दस वर्ष बार बार से मैं देखता रहा हूं, ऐसानी के नहीं जानता भी क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, और बड़ा मन खुश होता था, कि स्टूडियो के द्वारा बहुत अच्छी सेवा हो रही है, और हम इंतजार कर रहे हैं, हरी लाल भाई, किस चीज का इंतजार कर रहे हैं? भाई, फिल्म बन रही है, कई सारी रुकावटें आती हैं, हिम्मत तो आपकी है, इतना सब कुछ उपर नीशे होता है, फिर भी आप सदा मुस्कराते हुए उसको फेस करके चलते रहते हैं, उमीद कभी छोड़ी नहीं है, और अभी आज का जो समाचार सुनाया, अगले तीन चार महीने में, फिल्म कम्प्लीट हो जाएगी, और फिर रिलीज होगी, विश्व भर में रिलीज एक साथ हो, ताके सारी दुनिया में दमाका हो जाए, कि ये भी कोई ऐसी सुन्दर चीज है, हमारे आदर्नियां बराता रमेश जी और हमारी आदर्नियां उशा भावी जी उन्होंने बहुत बहुत जिगर से ये स्थान बनवाया, और बहुत ही प्यार से, इसकी सेवाओं का चित्रन उनके मन में था, और कोशिश की उन्होंने, कि जहां तक हो सके, अधिक से अधिक वेरेटी सेवाओं यहां से हो, तो मैं समयता हूँ, उनकी भी भावने हमारे सामने सदा रहती हैं, और उसके साथ साथ, आप सब जो इतनी मेहनत करते हैं, दिन रात लगे रहते हैं, मैंने देखा किसी किसी को थोड़ा ज्यादा उसमें काम करने के करण कभी रेस्ट भी चाहिए होती है, तो हमारा इतना फर्ज है, कि दुनिया में कोई एक आत्मा भी न रहे, जो कहे कि मुझे बाबा का संदेश नहीं मिला, हमने देखा, हमने पाया, शिब बोला बगवान को सब अच्छी तरह से देखे, जाने और उसके भूले पन से सब कुछ उन से प्राप्त कर सके, करोडो की रोशनी के लिए, स्टुडियो रे चलते रहे ना, स्टुडियो रे जलते रहे ना, बहुत सुन्दर हरी भाई जी. स्टुडियो अपने इश्वरिय सेवाओं के दस साल सफलता पूर्वक संपन्द कर रहा है. अव्यक्त बाप दादा, ववरिष्ट दादियों, देवी भाता, रमेश भाई जी के शुब संकल्पों की साकार रचना, संपून विश्व में घ्यान का प्रकाश भैलाने और स्वर्निम दुनिया की स्थापना का कार्य तीब्र गती से कर रहा है ब्रह्मा कुमारी इस गौडलिवुट परिवार अपने सभी दर्शकों के साथ को सर्योग के लिए दिल से आभार्ध्यत करता है ब्रह्मा कुमारी इस गौडलिवुट स्टूडियो मना रहा है अपनी सफल सेवाओं की दशक पूर्ती